सो गाईज हमने स्टार्ट कर दिया मैथमेटिकल फिजिक्स जितने भी प्यारी स्टूरेट्स है सब फटा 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 जुड़ जाएं और इस सेशन को जादा जादा सेयर कर दो ताकि आपका हर एक दोस जो की फर्स्ट इयर में है वो आ सके और अच्छी से अच्छी कर दोस भी देखरी होगी सो मैथमेटिकल फिजिक्स हम लोगी स्टार्ट कर ने हम लोग सबसे पहले पढ़ने वाले विक्टर अलजेबरा को चलिए पढ़ते हैं विक्टर अलजेबरा अगर आप इंट्रोडक्षन वीडियो ना देखियो हो तो आई बटन में भी लिक मिल या डिस्क्रप्शन बॉक्स में पूरी प्लेइस्ट की लिंक मिल जाएगी पहला वीडियो जाकर देख लेए चैनल के फ्रंट पेस पर भी वीडियो मिल जाएगी वह देखें जरूर क्योंकि वहां पर आप अगर देखेंगे तो माक्स कैसे मिलते हैं क्रेडिट सिस्टम क्या होता है सिल्वस में क्या नय बदलाव किये गए टोटल वहां पर हमने कवर किया आप जाकर जरूर देख लीजिए सो चलते हैं स्टाट करते हैं हम लोग मैथमेटिकल फिजिक्स मैथमेटिकल फिजिक्स देखिएगा पहले आपका सिल्वस नहीं हुआ करता था बट न्यू एड हुआ है और इससे घबडाने वाली कोई बात नहीं है मैथमेटिकल फिजिक्स काफी इंपर्टन टॉपिक है आपका यहां पर फिजिक्स काफी ज्यादा इंपर्टन होता था लेकिन काफी नहीं चलाती थी इसलिए आपका सिल्वस नियर बाउट सिमिलर कर दिया गया ह राक जाली की है सो चलिए में कर्टमिटिकल फिजिक्स में आज हम पढ़ने वाल है यूनिट फर्स्ट वेक्टर अल्जेब्रा होगा वह वेक्टर अल्जेब्रा की बारे में चर्चा करेंगे नो vector algebra में सबसे पहला टॉपिक आपका आता है vector आगे हम vector calculus भी चर्चा करेंगे differential equations काफी ज़यादा है वो सबी हम चर्चा करने वाले हैं जो vector है समझेगा vector होता क्या है? आप समझो बच्पन में पढ़ा करते थे scalar quantity, vector quantity सदिसराज, अदिसराज scalar जो होता है होता है और जो हमारा वेक्टर होता हूं सदिस होता है अधिस राज क्या पढ़ते थे एसी कौनिय ट्टिटेस इसकेष्टल में एसे तो प्ढ़ते थे सो गए में क्या जिसका मेगनीतिव होता है बर ड्रत द signaling अहीं होता है और एक चीज थोड़ा सा का magnitude भी और direction भी अगर वो वेक्टर नियम का पालन नहीं करेंगी फिर भी वो इस killer quantity होती थी ये चीज हमारा current बताता था वट वेक्टर क्वांटी क्या होती थी ऐसी quantities जो कि वेक्टर नियम का अल्रेडी पालन तो करेंगी क्योंकि वो वेक्टर क्वांटी है साथ साथ उनका magnitude और direction दोनों होता है तो वही चीज हमने यहाँ पर बताया simply एकदम ध्यान समझेंगे कि those quantities which have both magnitude ऐसी quantities जिनके पास दोनों हो क्या बहुत magnitude and direction ऐसी quantities जिनके पास magnitude और direction हो कार्ड वेक्टर क्वांटी और वेक्टर ला को भी फालो करती हो and follow यहाँ पर लिखलो follow वेक्टर ला और वेक्टर ला क्या है आगे चलके आपको हम बताएंगे already आप class 9th में भी पढ़े थे class 11th में भी पढ़े थे वेक्टर ला don't worry आगे चलके भी हम बता देंगे लोग कर रही होती है तो वह हमारी वेक्टर क्वांटिटी कहलाती है वेक्टर किसे कहते हैं कि ऐसी क्वांटिटी इस वेक्टर क्वांटिटी कहलाएंगी जिनका direction and magnitude दोनों होता है for example के लिए जिसे हमारा momentum एक वेक्टर क्वांटिटी है momentum कैसे momentum होता है P equal to mv होता है कि नहीं होता, बताओ P equal to mv v क्या है हमारा vector quantity क्योंकि velocity आप बताती हो velocity आपका vector quantity होता, ये सभी जानती हो कैसे, velocity कितने meter per second की वेक से किधर जा रहा है, वो हमारी velocity होती है vector quantity वो चीज, velocity तो already हमारी vector quantity ही है साथ साथ torque torque, torque भी हो दो तो यह सभी मारी वेक्टर क्वार्टी होती है अब अगर हम चर्चा करें नेस टॉपिक कि टाइप साफ वेक्टर कितने प्रकार के होते हैं देखी बहुत ध्यान से समझेगा आपको एक एक छोटे छोटे टॉपिक्स लेकर के हाई टॉपिक्स तक बताया जाएंगे डॉंट पढ़ने वट आप अगर पढ़ रहे हो तो आपको पूरा आना चाहिए वेक्टर चीत कितने प्रकार कोगँगे आप किita बताएंगे वेकटर 10 टैपस के होते हैं शbnva प्षाव वेक्टर सब लोग chat सेक्चन में लिए बताओ किया आपको समझ में आ रहा है समझ में आ हां है very nice थाइब साब तर में आप बताएंगे वेक्टर जो होता है दस प्रकार के रहते हैं कौन-कौन से फरस्ट फर्स्ट जीरो वेक्टर बारी-बारी से हम इसी ही लेक्चर में आपका चर्चा करने वाले हैं एक एक वेक्टर के बारे दूसरा हमारा unit vector भी होता है तीसरा position vector, co-initial vector, like and unlike vector कई-कई बुक 11 अगर दिखा देती हैं तो like अलग कर देती, unlike अलग कर देती, वही चीज़ है और co-planar vector, collinear vector, equal vector, displacement vector and negative of a vector 10 प्रकार के vector होते हैं कौन-कौन से फिर्स देख लिजेगा 0 vector, unit vector, position vector, co-initial vector, like and unlike vector, co-planar vector, collinear vector, equal vector, displacement vector and negative of a vector clear है अब हम चर्चा करेंगे first जो के मारा 0 vector है तो hidden डालेंगे, इतना पहले आप लोग स्क्रीन साट ले लेंगे take a screenshot take a screenshot, clear होता है चलो next next अगर हम चर्चा करें next अगर हम चर्चा करें next हमारा क्या करा है कि 0 vector are null vector हमने जैसे कि बता है, हम पहले चर्चा करेंगे 0 vector के बारे में 0 vector किसे कहेंगे simply अगर समझे राचाहो कि ऐसा vector जिनका magnitude 0 हो बस ऐसा vector जिनका magnitude 0 हो वो हमारा null vector कहलाता है एकदम simply form है बट इसे अगर explain में समझ ना आओ उतना बड़ा definition देखके डरो मत यह जो definitions हमने लिखी है PPTs हमने बनाई है बहुत ही ध्यान से बनाई है ताकि आपको एक-एक point समझ में आ जाए आपको book में ऐसे नहीं मिलेंगे थोड़ा सा different मिलेगा तो कि यह हमारे द्वारा बनाय गया है और हमने जहां तक सोचा कि यह सभी चीज़े आपको समझ में आनी चाहिए वो सभी चीज़े लिखी है ऐसा कभी मत याद करना कि ऐसा vector जिनका magnitude 0 हो वो 0 vector कहलाता उसके अगर condition रख दी जात क्या करोगे जो भी पढ़ो strongly पढ़ो तो यहाँ पर आप समझेगा एक एक point मैं समझा दूँगा दिखेगा 0 vector किसे कहेंगे यहाँ पर एक बता जा रहा एक vector is set to be 0 vector when magnitude of the vector is 0 इतना हुआ कोई भी vector 0 vector का अलागा जिसका magnitude मतलब परिमाड 0 हो and यहाँ पर बता जा रहा and the starting point and the ending point of the vector starting point और ending point same होना चाहिए जैसे आप देखते हो displacement की चर्चा करें अगर आप किसी गोल पत पर घूम रहे हो जहां से जा रहो वहीं पर आ रहे हो तो आपने कोई displacement कवर किया किया बताओ नहीं किया आपने कोई कार किया नहीं किया क्योंकि आपने कोई displacement ही नहीं किया जहां से चल रहे हो वहीं पर आ जा रहे हो displacement कहता क्या है आप जहां से चल रहे हो और first and last point के बीच का minimum distance जहां जा रहे हो वहीं पर फिर आ रहे हो उसका starting और ending point same होना चाहिए, उसका starting और ending point same होना चाहिए, बात समझ रहा है, clear हो रहा है, चल्द, इसके मतलब अगर आप समझना चाहो, 0 vector क्या कहेंगे, आगे बता जा रहा है, for instance, PQ is a line segment, the coordinate of the point P are the same as the, of the Q, a 0 vector is noted by 0, the 0 vector doesn't have any specific direction, the 0 vector का कोई भी specific direction नहीं होता, मतलब यही कहा जा रहा है, कि मालो, यह कोई point है, यह vector PQ की बात कर रहे हैं, PQ की, तो यह vector P है, और यह हमारा vector Q है, जो कि उसी point पर चला रहा है, तो इसने कोई distance cover की, नहीं की, तो आप यहाँ पर vector पढ़ रहे हैं, तो vector में क्या बता जा रहा है, आप जहां से चल रहे हैं, वह पर वापिस आ जा रहे हैं, तो वो हमारा क्या कह लाएगा, null vector, मतलब आप यहाँ पर mod vector PQ की चर्चा करोगे, तो यह is equal to 0, यह हमारा एक 0 vector होगा, clear है सबको, अगर हम यहाँ पर आगे देखें, यहाँ पर बता जा रहा है, 0 vector denoted by 0, 0 vector हमारा किसे denote किया जाता है, 0 से, and the 0 vector doesn't have any specific direction, 0 vector का कोई भी specific direction नहीं होता है, पूरे vector में अगर पूछा जाए, जितने भी types होते हैं, वेक्टर के, उनमें से कौन सा vector जिसका कोई specific direction नहीं होता है, वो है मारा 0 vector, वसे जनरली आप vector में पढ़ते हो, उसका एक specific direction भी होता है, बट नहीं, 0 vector ऐसा vector है, जिसका ए उम्मीद करते हैं आप सभी को यह पूरा लेक्चर समझ में आओगा फटा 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 से इसका एस्प्रेंट साट ले लिजिए और चैट सक्षन में आप हमको बता दीजिए कि यह सर समझ में आ गया हम लोग आगे चलें यह मैं दीए इस्प्रेंट्स जल्दी बताओ या आपको समझ में आ गया क्लियर है नो निस्ट दूसरा पॉाइंट जो हमारा आता है यूनिट वेक्टर यूनिट वेक्टर क्या है आप जैसे समझते हो ना यूनिट मतलब इकाई यूनिट मतलब क्योंती है इकाई इकाई से क्या होती है आप जैसे आई कैप जे कैप के कैप यह सभी जानते हो तो वो जो कैप लगा है वो यूनिट को दर साता है अभी हम आगे चर्चा करेंगे उसके बारे में यहां पर देखेंगे एक वेक्टर इस से टूबे देखो अगर आप जीरो वेक्टर पढ़ रहे थे तो कि किसी भी रा सिकाय किसी भी क्वांटिटी क्या किसी भी वेक्टर का मेगनिट्यूड अगर जीरो हो रहा होता था वो हमारा क्या कहलाता था जीरो वेक्टर यूनिटी वेक्टर क्या है अगर किसी भी वेक्टर का मेगनिट्यूड वन हो रहा या यूनिटी हो रही हो तो वहा कोई एक वेक्टर हमारा unit vector कहलाएगा कब when the magnitude of the vector is 1 जब किसी vector का magnitude 1 हो तो वो हमारा क्या कहलाएगा unit vector वो क्या कहलाएगा unit vector in length length में उसका अगर magnitude 1 हो उसका magnitude 1 हो जिसे माल जिये कोई भी वेक्टर दिया जार उसका 1 meter, 1 centimeter, 1 millimeter तो उसका magnitude 1 आ रहा है तो वो हुमारा कौन से वेक्टर होगा? यूनिट वेक्टर होगा? सपोज यहां पर समझे बस इतने definition इतनी बस आपको आगे समझाया जा रहा है सपोज if x is the vector having a magnitude x यदि कोई वेक्टर x है जिसका magnitude x आ रहा है then the unit vector is denoted by unit vector x इस सभी को छोड़ दो मेरे द्वारा समझायेगे समझो अगर माल लिजे कोई भी वेक्टर ह है जैसे माल लो आपके पास कोई है वेक्टर एक वेक्टर इसका magnitude अगर आपका आ रहा है वन तो यह हमारा कौन सा कहलाएगा यूनिट वेक्टर यूनिट वेक्टर and इसे denote कैसे करते हैं it is denoted by a cap इसे किस से denote करते हैं a cap इसे आप पढ़ते हो क्या हो यूनिट वेक्टर आ एक कैसे denote करते हैं clear हो रहा है and a cap की जो value आती है वो क्या होती है आपान में mod vector आ ये कभी मत बोलना वेक्टर आपान में mod vector आ जो unit vector a की value होती है या किसी भी unit vector की value होती है उस वेक्टर जो भी вेक्टर है अपान उस Start का magnitude वही हमारी क्या कालाती है unit vector clear है सबको और यहांपर एक चीज़ दीया जा रहा है but two unit vector can't be equal as they might to have different direction ये चीज़ समझा करो बट लेकिन यहां पर क्या समझाया जा रहा है क्या समझाया जा रहा है कि दो वेक्टर टू यूनिट वेक्टर कांट भी इक्वल दो यूनिट वेक्टर इक्वल नहीं हो सकता आज दे माइट हैव डिफेरेंट डारेक्षन अगर वो डिफेरेंट डारेक्षन में हैं तो कोई भी दो वेक्टर यूनिट वेक्टर दो यूनिट वेक्टर सेम नहीं हो सकते ये चीज़ कहा जा रहा है बात समझ रहो ना मतलब इसमें और कुछ नहीं करना आप ये समझो यूनिट वेक्टर क्या कहलाते हैं यूनिट वेक्टर जो होता है किसी भी वेक्टर का मैगनिटूड अगर वन आए तो वो हमारा यूनिट वेक्टर कहलाता है दूसरी चीज़ आप ये समझोगे कि यून प्रणाने क्या हो सकता नहीं है उम्मेद करने यह चीज़े आपको समझ में आउंगे चाठ सक्षन में लिखके बताओ यस क्लियर है आगे चला जाए बहुत बढ़ियां जैस्ट थर्ड पोजीशन वेक्टर पोजीशन वेक्टर क्या है पोजीशन वेक्टर इसमें समझेंगे पोजीशन वेक्टर में बता जा रहा है यहां पर एक हम समझा है पोजीशन वेक्टर के तो या फिर आप कोई ऐसा भी कर सकती हो if o is taken as reference origin p on arbitrary point in space thus vector is card position vector don't worry मैं समझा रहा हूँ देखो पहले देखो पहले अगर हम कोई p point ले लेते हैं origin point समझो पहले अगर हम कोई origin point यहाँ पर ले लेते हैं समझो ठीक अब देखो अगर हम यही से space में कोई साभी plane ले ले यह हमारा origin point है हम इधर ले ले इधर ले इधर ले इधर ले ले किधर भी space में कोई साभी एक plane ले ले माल लो आपके पास कोई एक plane है वो उड़ने वाला plane नहीं एक समतल प्रिष्ट है तो यही हमारा क्या कहलाएगा position vector कहलाता है मतलब समझो क्या कहा जा रहा है कहा जा रहा है एनी point x taken in the plane is set to be a position vector अगर यह कोई भी point ले लेते हैं यक्स हमने कोई initial position माना जहां से हम शुरूआज कर रहे हैं वो हम क्या बोलेंगे उसको हम बोल सकते हैं origin point वहां से हम कोई साभी एक plane ले लेते हैं या कोई भी एक point ले ले लेते हैं पॉजीशन वेक्टर उसको क्या बोलेंगे पोजीशन वेक्टर तो एक्स क्या क्या लाएगा इयक्स हमारा हो गया एक और फिजावेक्टर मॉजीशन वक्टर जो उजीजं वेक्टर जो होता है वेक्टर और होता है इसे कोुट को यह भीक्टर पीन ळिखर क्या है अगी सद्रेक्टर प्लस Z direction में हो तो क्या हो जाएगा Z के कैप इससे ज़्यादों तो हो नहीं सकता 3D से ज़्यादा 4D तो करोगे नहीं है क्योंकि आप सभी जानते हो कोई भी वेक्टर जो आप पढ़ते हो कुछ इस प्रकार से यह हमारा हो गया क्या X direction यह हमारा Y direction यह हमारा Z direction इस पर I cap होता है इस पर हमारा J cap होता है इस पर हमारा की cap होता है यह सभी कभी नहीं भूलना यह हमेशा denote किया जाता है X के लिए I cap Y के लिए J cap and Z के लिए K cap पोलो यह सभी चीजे आपको समझ में आगई position vector clear है कोई भी हमें एक origin point लेते हैं plane में कोई भी point ले लेते हैं वो हमारा क्या का लाएगा एक position vector का लाएगा next अगर हम चार्चा करें co-initial vector co-initial vector किसे कहोगे first यहां पर वदा a vector is set to be co-initial vector when two are more vector have the same starting point co-initial vector क्या कहता है कि यह कोई भी vector हमारा co-initial vector होगा यदि दो या दो से अधिक vector किसी एक ही point से start हो किसी एक ही point से start हो जैसे जैसे for example के लिए आपके पास यह कोई भी point है point माल लेते हैं a यह हुआ हमारा क्या b और दूसरा हुआ हमारा c यहाँ पर vector a b and vector a c यह दोनों क्या हुए यह दोनों क्या हुए co-initial vector क्या बोलोगे आपने co-initial vector क्यों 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 यह दोनों a की ही point से start हो रहा देख रहे हैं आप vector a b भी इसी a point से ही start हो रहा है and same point से vector a से भी start हो रहा दो से अधिव vector भी ऐसे हो सकते हैं से आप क्या कुछ इस प्रकार से किसी भी डारेक्शन में मालोजी ए है बी सी डी यहाँ पर जो विक्टर एबी होगा विक्टर एसी होगा एंड विक्टर एडी होगा यह कहलाएगा क्या को इनीशियल विक्टर समझो पहले को इनीशियल को इनीशियल मतलब जैसे आप कहते तुम्हां को प्लेनर को प्लेनर मतलब एक ही प्लेन पर एक ही प्लेन पर वैसे आप पोलों को इनीशियल को इनीशियल मतलब इनीशियल पॉइंट से एक ही इनीशियल पॉइंट से अलग अलग विक्टर अगर नि समझ मैं आई सबको just like and unlike vector like vector क्या होता है and unlike vector क्या होता है यह भी आपको जानना बहुत जरूरी like vector क्या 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 गालाते हैं आप छोटी सी definition लिखेंगे बहुत साफ डिफेनिस लिखेंगे the vector having the same direction are said to be like vector whereas vector having opposite direction said to be unlike vector इसको मैं समझाता हूँ जैसे अगर आपको बात की जाए like vector like vector and अगर आपको बात की जाए unlike vector unlike vector कौन-कौन से 2 vector like vector होंगे या 2 से अधिक vector like vector होंगे क्योंकि आप compare कर रहे हो न ऐसा तो है नहीं एक vector like vector का लागा नहीं कम से कम 2 vector होने चाहिए जैसे Mar यहाँ पर व discard और वेक्टर ःणेड क्या होंगे वह Like vector होंगे क्योंकि वह एक ही डारेक्शन में चल रहे हैं यह जा रहा है चाहे जिदहर जाए जाए एदर जॉपर जाए नीचे जाए कि-धर बही जाए एक ही teach लेक्सन मुब और चाहिए वो गी पहले करें उन्पयां पर आपको समझने वाली क्या बात हैं कि अगर कोई दो या दो से अधिक विक्टर कहरेंगे हुँआ कर Buddhist alumni क्या हूंगे हैं यो ällने आपत्पर न ह two tail । आप इसे ये उस अमेडे m चाहिए वह तके आख और संद लाइक करें होंगे, अनलाइक मतलब एक दूसरे से मार पीठो गई, तो एक ही डारेशन थोड़ी जाएंगे, एक साथ नहीं जाएंगे, वो इधर जाएगा, तो इधर जाएगा, नहीं तू इधर जाएगा, इधर जाओंगा, होता है अनलाइक वेक्टर क्या कराता है, अगर वेक्टर भी इस दिसा में जा रहा है यह वेक्टर भी इस दिसा में जा रहा है बात समझ रहे हो अगर कोई दो वेक्टर एक ही डारेक्शन में मुव कर रहे हैं तो वो हमारा लाइक वेक्टर होगा अगर वही दो वेक्टर किसी डिफेरेंट डारेक्शन में मुव कर रहे हैं क्या सबको clear हो रहा है आगी चला जाए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया और अगर आप अभी तक अभी तक सब्सक्राइब नहीं कियो तो फटा फटा जाकर सब्सक्राइब कर लो जिसे आपको तुरंद अपडेट मिज़ा जिसे हम लाइब क्लास आप ले क्योंकि आपको ह कि दर से मिलेगा आप सब्सक्राइब नहीं की होगे तो आपको नोटिफिकेशन किधर से मिलेगा अप बताओ मेरे बात बताओ मिल पाएगा नहीं मिल पाया फिर इसलिए मैं कर रहा हूँ कि आप subscribe कर लो फायदा आपका ही होगा क्योंकि live class आपकी छोड़ जाएगी तो आप chat section में comment नहीं कर पाओगे आप सिर्फ क्या कर सकते हो आप description box में सिर्फ आप comment कर सकते हो हला कि आपको reply मिलेगा बट chat section की बात अलग होती है और साथ ही साथ मैं कहा दिना चाहूँगा नीचे description box मिलने की दिज़ारी आप हमें Instagram पर follow कर सकते हैं अगर आपको कोई queries हो आप Telegram पर follow कर सकते हैं अगर आपको regular updates चाहिए अगर आपको notes चाहिए notes हाला कि जैसे यह chapter complete होगा आपको proper notes मिल जाएगी description box में ही और वो मिलेगी सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम पर आप जाकर totally free all joining totally free हैं कहीं पर भी मुझे join करो कुछ पैसा नहीं लगने वाला सिर्फ मैं यह चाहता हूँ coaching free India बनाने के लिए मैंने सपत लिए मैं coaching free India बना कर रहा हूँ और यह सपत आप लोग मेरी पूरा कर सकते हो ज्यादा ज्यादा share करो जिससे हार वो student जिससे अच्छा knowledge नहीं मिल पा रहा या वो वही knowledge लेने के लिए thousand rupees minimum मैं क्राइटरी बता रहा हूँ मैं यह चाहता हूँ वो बच्चा free में पढ़े इंडिया का हर एक student free में पढ़े जिसके पास fees payment करने की payment देने की अगर उसके पास छमता नहीं है वो भी पढ़े वही knowledge प्राप्त करे आसा नहीं है वो सिर्फ fees के card नपढ़ पाए नहीं वो पढ़े और आगे बढ़े बस हम कि यहीं चाहें इवन जितने भी online educator हैं सब की यहीं चाहा होते हैं सो आप ज्यादा ज्यादा lecture share करें जिससे आपका हर एक student पढ़ पाएगा जिससे आपका हर एक दोस्त पढ़ पाएगा sir student मेरा student आपका दोस्त ना coplanar vector किसे कहेंगे coplanar vector क्या होता है coplanar vector कहेंगे three are more vector lying in the same plane are known as coplanar vector दो vector की बात नहीं किया coplanar मतलब तीन कम से कम होने चाहिए तीन से ज्यादा हो सकते हैं बड़ तीन से कम नहीं होने चाहिए जैसे यहाँ पर simply समझा जा रहा है कोई भी तीन या तीन से अधिक vector अगर एक ही plane में हो अगर वो x plane पे है तो x में ही रहे है y में है तो y में रहे है z में है तो z में ही रहे है फ्रों से मालों कि सड्रे इडशी है थमें भी भी रेख्टर भी इम्याठ ओ से बैट और से सुझे हो यार्ड श्य अगिमील हो गया सी हो गया डी हो गया सब हड़िकटर लागा दो फटाफट से यह हुए हमारे क्या और यहां से मैं याद है पहले लाइन खीज दो उसके बाद फिर विक्टर लगा दो जब बसपन में हम लोग पड़ा करते थे इवन आप लोग भी करें होगे हम लोग तो खूब करते थे टीचर्स देते थे क्या करने के लिए एक से लेकर सौ तक गिंती लिखने के लिए बहुत चोटे थे अभी तक याद है कैसे लिखते थे बताओ जैसे माल लो शुरू आती एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नव दस तो पहुंच गे उसका ग्यारा लिखते तो कैसे लिखत ने जरूरा है कि आ अब बताना जरूरा अच्छा में लिखते थे वैरी नाइस हमें भी लिखते थे बहुत बढ़नया रों को लीने नीए बेक्टर चाहते हैं रो में आएसा वेकट जो कि हमारा पैर्लल-लाइन में पढता हो या पैरल्लायन में लाई करता हो are in the same line या फिर किसी same parallel line बोलो या same line बोलो with respect to their magnitude and direction are known as collinear vector also known as parallel vector यहाँ पर बता जा रहा है अगर कोई दो vector का magnitude and direction similar हो तो वहाँ पर वो दोनों क्या कहलाएंगे collinear vector कहलाएंगे या फिर parallel vector कहलाएंगे मतलब समझो मतलब समझो collinear vector क्या कहता है collinear vector कहता है vector which lies in the parallel line are in the same line with respect to their magnitude and direction are known as collinear vector इसका मतलब समझ रहा हो न कि मतलब कोई भी दो vector है जिनका magnitude भी सेम होना चाहिए माल लो एक vector हमारा vector A है जिसका magnitude 4 है माल लिया vector magnitude 4 है और कोई दूसरा vector है vector B जिसका magnitude also 4 है और direction आप देख रहों similar है तो ये दोनों हमारे vector A and vector B are collinear vector यस समझ में आज सब को नहीं ये दोनों हमारे लाए क्या कहलेंगे collinear vector कहलेंगे ये दोनों हमारे कहलेंगे collinear vector कहलेंगे क्या आपको यहां तक समझ में आ रहा है collinear vector clear कुल Almost there किसे कहेंगे अगर किसी दो victor का Directionस-similar हो Magnitude-same हो और वो एक दूसरे के same line पर मिले हो, same line पर ही हो जिसे मैं जहां से initial point है वही से सुरुवात हो रहे हो वैसा नहीं है कि एक यहां सुरुवात हो रहा यहां सुरुवात हो रहा, नहीं फिर वो क्या क़लाएंगे, हमारे colinear vector कालाएंगे का रहा है two vector are set to be equal vector when they have both direction and magnitude equal even if they have different initial point थोड़ा सा changing इसमें की जा रही है कोई भी दो vector जिनका magnitude or direction same हो और वो same line पर हो तो हमारा कहला आता है collinear vector बट अगर कोई दो vector जिनका magnitude or direction also same हो बट वो किसी इनिसियल पॉइंट से move करें मतलब उनका initial point different भी हो सकता है तो वो हमारा equal vector का लाता है collinear कहोगे तो उनका जो initial point होता है वो similar होना चाहिए और जो equal होता है उनका जो initial point वो different हो सकता है जैसे जैसे यहां परता है two vector as a to be equal vector when they have both direction and magnitude equal even they have different initial point उनके पास जो initial point होना चाहिए वो different हो सकता है जैसे मालो एक vector दिया जा रहा है क्या vector एक vector दिया रहा है vector दूसरा हमारा क्या है दूसरा हमारा क्या है उनका direction यहां पर बोला क्या जा रहा है उनका direction and magnitude equal होना चाहिए दूसरा माल इसी पॉइंट पर से अगर स्टार्ट हुगा वेक्टर भी त्याहा पर वेक्टर ए मालो एक्वल टू अगर वेक्टर भी मालो इनका direction तो सीमिलर है हुआ इनका magnitude तीन रहा हो तो ये दोनों हमारेर का लाएंगे को इनेशियल लेक्टर हमारे का लाएंगे को इनिसियल वेक्टर ये दोनों हमारे का लाएंगे को इनिसियल वेक्टर बाते समझ सरी इक्वल वेक्टर का लाएंगे को इनका जो इनिसियल पॉइंट है वो डिफेरेंट हो सकता है बट को लीनियर में इनका इनिसियल पॉइंट डिफेरेंट नहीं हो स सकता है आपको मैं difference समझा देता हूं आपको मैं difference समझा देखेगा अगर हम द्यांदे one minute equal vector में थोड़ा सा यहां पर देखे अगर हम दिखाए को linear को को linear और हम दिखाए equal को क्या इन दोनों में differences है इसमें है इसमें magnitude सेम रहना चाहिए magnitude same और same चीज इसमें भी रहनी चाहिए इसमें direction भी same रहना चाहिए कोई भी दो vector का direction भी same रहना चाहिए इसमें भी direction same रहना चाहिए ठीक, बट इसमें जो initial point है initial point किसी भी दो vector का initial point भी same रहता है बट यहाँ पर different हो सकता है पॉइंट और इनमें क्या खास बात है एक दूसरे के पैरलल में होने चाहिए एक दूसरे के पैरलल में होने चाहिए और इससे ज़्यादा कुछ नहीं क्लियर समझने आगया को लिनियर वेक्टर किसे कहेंगे और एकक्वल वेक्टर किसे कहेंगे समझें बात आई next अगर हम चर्चा करें displacement vector displacement vector किसे कहेंगे बोलो जल्दे displacement vector the vector a b represents a displacement vector कोई भी vector a b होगा वो represent करेगा displacement vector को वो represent करेगा displacement vector को if a point is displaced from the position a to b if a point displaced from the position a to b यहाँ पर समझो कोई भी vector है a b वो क्या कहेगा displacement vector कहलाएगा कोई भी एक आप vector लेलो इधर हम कोई एक vector लेते हैं a b कोई भी भी vector लेते हैं a b if a point is displaced from the position समझो यह vector a b जो होगा वो कहलाएगा हमार displacement vector कब क्यों जी light देख रहा जी if a point is displaced from the position a to b यदि if a point is displaced from the position a to b वो point जो है वो displaced किया जा रहा है a to b a से लेकर b तक वो हमारा कहलाएगा क्या वो हमारा कहलाएगा क्या बताओ position vector sorry displacement vector वो ही vector मारा क्या रहाते है displacement vector मतलब अगर आप फिर से कहोगे कि displacement vector किसे कहेंगे तो आप सिंपली समझा सकते हो the vector a b represent a displacement vector कोई भी vector a b है जो कि एक displacement vector कहलाएगा यदि a point displaced from the position a to b कोई भी point है वो displaced किया जासा कि a से लेकर b तक मालो यह कोई point है यह להूरा हो a से लेकर b तक तो वो हमारा क्या कहा लागा displacement vector मतलब कोई साभी vector आप pq ले लो vector p q ले लो यह मालो कोई vector p q है अगर यह point p है यह point q है तो यह vector p q कहलाएगा और कोई भी point अगर यहाँ p से लेकर के displace किया जा सके यहां क्यों तक वो हमारा क्या का लाएगा displacement vector का लाएगा clear है सबको now next and last next and last negative of a vector negative of a vector बहुत simple है क्या कहा जा रहा है ध्यान से समझना इसमें कुछ भी नहीं है negative of a vector कहा जा रहा है suppose the vector is given with same magnitude and direction मतलब यहां पर समझो कोई भी दो vector negative एक दूसरे के negative vector होंगे if यहां पर समझना कोई भी दो vector एक दूसरे के negative vector हो सकते हैं यहां पर मैं अपने अंसार लिख दे रहा हूँ यह यतना छोड़ो पले यह छोड़ो इसको इसको तो बहुत समझाया गया detailing में बढ़ आप समझो सिंपल ही आपको समझना क्या है एनी टू वेक्टर एनी टू वेक्टर वेक्टर और निगेटिव वेक्टर निगेटिव निगेटिव वेक्टर आफ वन अनदर एक दूसरे के वन अनदर इफ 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 दे हैब सेम मेगनिटूड इफ दे हैव सेम मेगनिटूड से मेगनिटूड बट डिफरेंट डारक्शन डिफरेंट क्या अपोजिट डारक्शन बोल सकते हैं से बट अपोजिट डारक्शन हाँ आप सही है अपोजिट डारक्शन मतलब कोई भी दो वेक्टर एक दूसरे के निगेटिव वेक्टर का लाएंगे अगर उनका magnitude सेम है और वो एक दूसरे के opposite direction में जैसे vector यह इधर move कर रहा है इसका magnitude मालो कुछ भी है 10 है and vector b जो है यह इधर move कर रहा है इसका magnitude 10 है इसका direction इधर है तो एक दूसरे के opposite direction में हुए आप यहाँ पर लिख्या सकते हो vector a is equal to minus vector b कोई भी एक direction आप मानोगे क्या positive direction दूसरा हमारा already negative direction हो जाएगा तो जो vector a होगा वो दूसरे vector b का negative of a vector का हलाएगा क्योंका जो direction है वो different है तो उमीद करते हैं यह lecture आपको बढ़िया समझ में आओगा टेकी screenshot आप लोग इसका screenshot ले लो फटाफट से screenshot clear है सबको now next जो हमारा lecture होगा वो होगा laugh edition of vector वो हम next चर्चा करेंगे बट आज तक हम यही पढ़ेंगे negative of a vector next मतलब जो आपके 8 वजे की class होगी उसमें आप पढ़ोगे कुछ edition of vector edition of vector के बाले में तो उमीद करते हैं आपको यह लेक्चर बिल्कुल समझ में होगा अगर इस लेक्चर में किसी भी student को कोई problem हो तो chat section में लिखके बता दो उसके बाद हम लोग छुट्टी करें yes no problem clear समझ में आ गया बहुत बढ़ियां बहुत बढ़ियां सब लोग chat section में लिखके बहुत अच्छे तो उमीद करते हैं आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ होगा सो मिलते हैं नेस्ट लेक्चर के साथ जो की हमारा एडिसन आव वेक्टर होगा तो तिल दन बढ़ियां स्प्लाइब करें all the very best